Hello everyone, good morning. स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज के इस video में बात करने वाले हैं एक बहुत ही अच्छा Maths का चैप्टर और इसमें हम लोग देखने वाले हैं AgePrpblems, यानी कि आयु निर्धारण से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, उसको मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा कि इस video में कवर करूं और कुछ क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आया हूं जो कि एग्जाम्स में डेफिनेटली ये सभी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चंस को देखते हैं कैसे करना है। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। और देखिए क्या कह रहा है कि आज से पाँच वर्ष पहले गोपाल की आयु शंकर की आयु की पाँच गुनी थी। देखिए कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे दो लोगों की बात की जा रही है, एक गोपाल है और एक शंकर है, ठीक है। और यहाँ पे पाँच वर्ष पहले यानी कि फाइव इयर्स एगो में लिख लेता हूँ। और फाइव इयर्स एगो क्या है कि गोपाल की आयु शंकर की पाँच गुनी है, यानी कि गोपाल जो है वो शंकर से पाँच गुनी, अगर ये एक होगा तो ये पाँच है, पाँच गुनी हो गई। अब क्वेश्चन में क्या करें कि आज आज से तीन वर्ष बाद यानी कि तीन इयर्स लेटर, ठीक है, तीन इयर्स लेटर, तीन वर्ष के बाद। अब क्वेश्चन में क्या रहा है कि गोपाल की आयु शंकर की आयु की तीन गुनी होगी, जो गोपाल है वो शंकर की तीन गुनी हो जाता है। आधा काम हमारा खत्म हो गया। अब ध्यान दीजिएगा कैसे करते हैं। सबसे पहले इन दोनों रेशियो को हमें बराबर करना होता है। इन दोनों का डिफरेंसेस कितना है, दो का डिफरेंसेस है, और इन दोनों का डिफरेंसेस चार का डिफरेंस है, यानी कि इसमें जितना का अंतर होता है इसमें आप गुना कर लीजिए। ऊपर वाले में पाँच और एक में कितना का, चार का अंतर है, मैं नीचे चार से गुना करूंगा। तीन और एक में कितना का अंतर है, दो का, ऊपर में आप दो से गुना कर लीजिए। अब गुना करने के बाद आप यहाँ पे लिख दीजिए इसको, देखिए पाँच एकम पाँच दूनी की दस, और यहाँ पे हम करेंगे तो ये दो हो जाता है, और उसी तरह से हम यहाँ पे देखें तो तीन चौका बारह और ये आपका चार हो जाता है। अब यहाँ पे देख लीजिए दोनों का डिफरेंसेस आपका बराबर हो गया होगा, दस और दो आठ का डिफरेंसेस, बारह और चार आठ का डिफरेंसेस, जब बराबर हो जाए तो हमारा थोड़ा सा काम आसान हो जाता है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, अब हम देखिए यूनिट देखते हैं। दस से बारह होने में कितना यूनिट, दस से बारह होने में आप बोलोगे कि दो यूनिट, ठीक है, दो यूनिट, दस से बारह होने में दो यूनिट। दो यूनिट कितने साल के बराबर है, पाँच वर्ष पहले और ये तीन वर्ष बाद। यानी अगर हम यहाँ पे देखें, देख मान के चलिए कि आपका प्रेजेंट है और ये पाँच वर्ष पहले, तो देखिए पाँच वर्ष पहले पाँच इधर और तीन वर्ष यहाँ, तो टोटल कितना हो जाता है, अगर हम इधर जाते हैं तो हमारा प्लस में और इधर हमारा माइनस में, तो टोटल कितना है, आठ वर्ष की बात यहाँ पे की जा रही है, बताइए कि है कि नहीं। अगर हम प्रेजेंट में आते हैं, यानी कि मान के चलिए प्रेजेंट हमारा यहाँ है, पाँच वर्ष पहले था, यहाँ पे आएंगे प्रेजेंट में पाँच वर्ष इधर, और यहाँ पे आएंगे तो तीन वर्ष बाद, यानी कि टोटल आठ वर्ष, तो दो यूनिट बराबर आठ ईयर्स, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार, ठीक है। यहाँ तक तो आपको समझ में आ गई है। अब बात करते हैं क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है। तो आज गोपाल की आयु क्या है, देखिए अब आपको गुना यहाँ पे नहीं करना है, अब जो हम लोगों ने नया रेशियो निकाल लिया है उसी में हमें गुना करना होता है। तो चार से मैं गुना करूंगा, ये गोपाल था और ये हमारा शंकर था, तो चार से गुना करूंगा किसमें, गोपाल की आयु पूछी जा रही है तो मैं चार से गुना करूंगा तो चालीस, लेकिन ये चालीस क्या आया, ये जो 40 आया है वो कि क्या कब क्या है, ये 5 वर्ष पहले का है, यानी कि 5 इयर्स एगो का ये 40 वर्ष का था। लेकिन हमसे क्वेश्चन में प्रेजेंट का पूछा रहा है, तो प्रेजेंट में आने के लिए हम क्या करेंगे, 5 वर्ष हम अगर आगे बढ़ेंगे, यानी कि अगर हम इसमें 5 ऐड कर दें तो हमें गोपाल की आयु निकल जाएगी। यानी गोपाल की आयु कितनी है, 45 वर्ष, जो कि हम ऑप्शन नंबर बी को टिक करेंगे। देखिए मैंने इस क्वेश्चन में ज़्यादा कुछ भी नहीं किया, बहुत ही सिंपल तरीके से बताया। सारे क्वेश्चन को भी इसी तरह से सॉल्व करेंगे। आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि 8 व्यक्तियों की औसत आयु 2 वर्ष बढ़ जाती है। देखिए ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा कि 8 व्यक्तियों की औसत आयु 2 वर्ष बढ़ जाती है, 2 वर्ष से बढ़ जाती है जब उनमें से एक व्यक्ति को जिसकी आयु 20 वर्ष है उस करके बदल करके बदलकर दूसरा व्यक्ति लिया जाता है, तो इस दूसरे व्यक्ति की आयु आपको बताना है। इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं मैंने आपको कई बार बताया भी है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने आपको बताया था जब हम लोग एवरेज पढ़ रहे थे तो उसमें मैंने आपको बताया था कि ए प्लस एन बी हम करते हैं, ठीक है, ए प्लस एन बी हम कर देते हैं। अब ए प्लस एन बी का मतलब देखिए यहाँ पे वृद्धि होने की बात की जा रही है, बढ़ जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पे प्लस का साइन लिखा है। और ए हमारा क्या होगा, ए जो हमारा होता है पहले से जितने भी वर्ष दिए रहते हैं वो, यानी कि जिसकी आयु 20 वर्ष थी मैंने वो रखा। एन का मतलब नंबर, कितने नंबर थे 8, और बी का मतलब होता है वृद्धि, कितने की वृद्धि हो रही है 2, तो 20 और प्लस में आपका 8 दूनी की 16, यानी कि 36 वर्ष हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा और बहुत अच्छा प्रश्न है, इसी तरह से हम कोशिश करेंगे इसको भी सॉल्व करने की। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि 10 वर्ष पहले रमेश का पिता रमेश की अपेक्षा 4 गुनी था। 10 वर्ष पहले यानी कि हम यहाँ पे मानते हैं 10 ईयर्स एगो, किसकी किसकी बात की जा रही है, रमेश के फादर और उसके रमेश की। तो यहाँ पे फादर लिख लेते हैं और यहाँ पे रमेश लिख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि 4 गुनी का था, यानी कि अगर रमेश 1 वर्ष का था तो इसके जो पिता होंगे वो 4 वर्ष के थे, यानी कि 4 गुनी थे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब आगे कह रहे हैं कि 10 वर्ष बाद, तो देखिए 10 वर्ष बाद का मतलब 10 ईयर्स लेटर में यहाँ पे लिख लेता हूँ। अब इन, अब इसकी बात करें तो क्या होगा, उसकी आयु दोगुनी हो जाएगी, यानी कि जो फादर हैं वो रमेश के आयु से दोगुनी हो जाते हैं। यहाँ तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इसी टाइप से सेम टू सेम क्वेश्चन ये भी आ रहा है। तो मैंने आपको क्या बताया था, सबसे पहले इनका रेशियो बराबर करते हैं। तो 2 और 1 का रेशियो यहाँ पे देखें तो कितना का अंतर हो रहा है, 1 का अंतर, यानी कि हम ऊपर में 1 से गुना कर देंगे और ऊपर में देखें तो 4 और 1 3 का अंतर है, मैंने 3 से गुना किया, ठीक है, नीचे 3 से गुना किया। ऊपर में गुना करेंगे तो वही रेशियो होगा, 1 से गुना करना है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। नीचे करेंगे तो 3 दूनी की 6 और यहाँ पे आपका 3। अब यहाँ पे देखिए दोनों का रेशियो बराबर हो गया होगा, 4 और 1 3 का अंतर हो रहा है, 6 और 3 3 का अंतर हो रहा है, ठीक है। जब अंतर बराबर हो जाए तो हम यहाँ पे यूनिट देखते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना यूनिट, तो आप कहोगे 2 यूनिट। 2 यूनिट किसके बराबर, अब यहाँ पे हम ईयर्स के बराबर करते हैं। तो 10 वर्ष पहले और 10 वर्ष बाद टोटल कितना हो जाता है, 20 वर्ष, है कि नहीं। 10 वर्ष पहले, वहाँ 10 वर्ष पहले से प्रेजेंट में आएंगे तो 10 वर्ष इधर, और प्रेजेंट से 10 वर्ष उधर जाएंगे तो हमारा 10 वर्ष, तो टोटल 20 वर्ष हो जाता है। तो यहाँ पे 20 लिखा, एक यूनिट की वैल्यू अगर हम देखें तो कितना हो जाएगा दस। यहाँ तक तो क्लियर है। अब क्वेश्चंस में जो पूछा रहा हम उसको देखते हैं। रमेश की आयु क्या है? रमेश की आयु पूछा जाए यानी कि उसकी प्रेजेंट की आयु पूछी जा रही है। तो देखिए रमेश कौन है, इसमें रमेश हमारा ए है। अगर हम इसमें दस से गुना करेंगे तो क्या निकला, दस वर्ष जो निकला, एक में दस से गुना करें तो रमेश ये दस वर्ष पहले का आयु है इसका। लेकिन क्वेश्चन में आपसे पूछा कि रमेश की आयु क्या है, यानी कि उसकी प्रेजेंट की आयु क्या है, तो दस वर्ष पहले था, दस वर्ष इसमें हम ऐड कर देंगे तो ये हमारा बीस वर्ष हो जाता है, जो कि इसका प्रेजेंट की आयु होगी। और इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। उम्मीद करते हैं कि ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी अच्छे तरीके से आपने समझ लिया होगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इस तरह से आप सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि सुरेश की उम्र किरण की उम्र से दुगनी है, यदि दोनों की उम्र को जोड़ दिया जाए तो चौबीस वर्ष होता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, इसमें तो ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगाना। देखिए तो अब यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन में क्या लिखा गया, सुरेश और किरण। तो सुरेश और किरण मैंने लिखा, और क्वेश्चन में कह रहा है कि सुरेश जो है वो किरण से दुगना है, यानी कि हम यहाँ पे मानते हैं कि अगर किरण एक वर्ष की है तो सुरेश जो है वो दो वर्ष का हुआ, वन गुने टू। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि दोनों का उम्र जोड़ा जाए तो चौबीस वर्ष है, यानी कि दो और एक तीन, तीन एक्स की एक्स नहीं मानते, चलो यूनिट लिखते हैं। ठीक है, थ्री यूनिट की वैल्यू जो कि चौबीस लिखा गया है, तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सुरेश की उम्र बताए, तो तीन यूनिट की वैल्यू चौबीस, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आठ, तो दो यूनिट की वैल्यू चौबीस। ठीक है, आठ दूनी की सोलह होगा ना, क्लियर। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो उम्मीद करते हैं कि ये बात आपने समझ लिया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। बहुत अच्छा प्रश्न, वीवीआई क्वेश्चन से आप इसको अच्छे से समझने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। देखिए क्या कह रहा है, छह वर्ष पूर्व माधुरी का विवाह हुआ था और वर्तमान में उसकी आयु विवाह के समय की आयु की एक सही एक बटा चार गुनी है। देखिए हम ये मानते हैं कि उसका प्रेजेंट का जो एज है वो एक्स है, ठीक है, प्रेजेंट का एक्स, प्रेजेंट का जो आयु है वो एक्स वर्ष है। लेकिन अगर हम विवाह के समय बात करें, विवाह के समय, ठीक है, विवाह के समय यानी कि उसका आयु जो था वो एक्स माइनस छः होगा, क्योंकि विवाह उसका जो हुआ था छः वर्ष पहले हुआ था। ये तो क्लियर है। अब क्वेश्चंस को थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्या कह रहे हैं। वर्तमान में उसकी जो आयु है यानी कि प्रेजेंट की जो आयु है वो विवाह के समय की आयु, यानी कि विवाह के समय उसकी आयु कितनी थी एक्स माइनस छः, विवाह के समय की आयु की एक सही एक बटे चार गुनी है। ये है एक बटे एक सही चार गुनी, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें करेंगे, क्योंकि दोनों तरफ इक्वल करना होता है हमें। क्वेश्चंस में इसमें कह रहा है और हम बराबर का साइन दे रहे हैं, तो इसमें कह रहा है तो हमें इसमें करना पड़ेगा, तभी तो ये बराबर होगा, क्योंकि अगर इसमें हम गुना कर देंगे तो ऑलरेडी ये कह रहा था और हम यहाँ पे गुना कर देंगे तो ये डबल हो जाएगा। इसलिए जब भी कह रहा है तो इसका अपोजिट में गुना करते हैं। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि वर्तमान में उसकी आयु विवाह के समय की आयु से इतना गुनी है, ठीक है, लेकिन हम गुना यहाँ पे करते हैं क्यों, क्योंकि इसको इक्वल करने के लिए। तो देखिए चार सही एक, एक सही एक बटे चार यानी कि चार एकम चार एक पाँच, तो पाँच बटे चार ये आपका हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या होगा फोर एक्स, और यहाँ पे करेंगे तो फाइव एक्स माइनस में थर्टी, ठीक है। थर्टी को इधर भेजेंगे यानी कि एक्स की जो वैल्यू होगी वो थर्टी निकल जाता है। ये एक्स की वैल्यू थर्टी क्या है, ये है इसके प्रेजेंट की आयु, यानी कि माधुरी की जो प्रेजेंट की आयु है, अभी की वर्तमान की आयु है जो वो तीस वर्ष की है। लेकिन क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या रहा है कि उसके पुत्र की आयु उसकी आयु का एक बटा दस है, यानी अगर हम इसके डॉटर की बात करें, सॉरी डॉटर नहीं पुत्री नहीं सन कहा जा रहा है, तो यानी कि इसका हम सन की बात करें तो क्या है, इसका आयु का एक बटा दस यानी कि तीन वर्ष का उसका पुत्र होगा, ठीक है। क्वेश्चन में यही पूछ रहा है कि उसके पुत्र की आयु क्या है, तो तीन वर्ष का उसका पुत्र है। Right answer will be option B, कोई प्रॉब्लम नहीं। और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा वीवीआई, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे किस तरह से इसको सॉल्व किया जाता है, एक दो बार प्रैक्टिस कीजिएगा, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक पिता अपने पुत्र से उम्र में पाँच गुना बड़ा है। चलिए पाँच गुना बड़ा है तो यानी कि प्रेजेंट की बात की जा रही है, तो हम यहाँ पे फादर और सन को लेकर के चलते हैं और ये पाँच गुना बड़ा है, ठीक है, पाँच गुना बड़ा है यानी कि ये एक है सन तो ये पाँच गुना है, ठीक है। आगे देखिए पंद्रह वर्ष के बाद अपने पुत्र से उम्र में जो कि दो सही यानी कि ढाई गुना हो जाता है। चलो इसको कैसे करेंगे, पंद्रह वर्ष के बाद तो यानी कि पंद्रह ईयर्स लेटर मैं करता हूँ, ये हमारा प्रेजेंट था, तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में कह रहा है कौन हो जाता है, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ। अपने पुत्र से क्या कर रहा है कि वह जो है अपने पुत्र के उम्र में यानी कि दो सही दो बट्टे दो, तो यहाँ पे करेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच बट्टे दो, यानी कहने का पाँच बट्टे दो का मतलब जो होता है आप इसको लिखेंगे पाँच। आप ये बताइए कि जब पुत्र दो हो, दो था तो पिता पाँच होगा, इसलिए हम कह सकते हैं कि जो पुत्र अगर दो वर्ष का है तो पिता पाँच वर्ष का है, तभी तो ढाई गुना हुआ। क्लियर। अब क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा क्या पूछा रहा है कि पिता की वर्तमान आयु पूछी जा रही है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि सबसे पहले आपको करना क्या होता है, दोनों के रेशियो को बराबर करते हैं। तो इसमें रेशियो देखें तो कितना का अंतर हो रहा है, तीन का, ऊपर हम तीन से गुना करेंगे। अगर ऊपर में देखें तो कितना का, चार का अंतर हो रहा है, तो नीचे हम चार से गुना करेंगे, ठीक है। इसको हटाते हैं, क्लियर। अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए गुना करके देखिए, ऊपर में गुना करते हैं तो कितना होगा पंद्रह और रेशियो तीन हो जाता है, और नीचे में गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा बीस रेशियो आठ, ठीक है। अब यहाँ पे आप एक बार चेक करके देख लीजिएगा, बारह तीन पंद्रह होता है, बारह का डिफरेंसेस है, और यहाँ पे बारह आठ बीस यानी कि बारह का डिफरेंसेस। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। जब अंतर हमारा बराबर हो जाता है तो हम यहाँ पे देखते हैं इन दोनों का यूनिट, तो पंद्रह और बीस का यूनिट, बीस का देखें तो कितना यूनिट, पाँच यूनिट का अंतर हो रहा है, तो पाँच यूनिट कितने के बराबर है, तो प्रेजेंट से लेकर के पंद्रह वर्ष बाद यानी कि पंद्रह ईयर्स, तो यहाँ पे मैंने पंद्रह ईयर्स लिखा, ठीक है। तो एक यूनिट निकाले, एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन ईयर्स। अब क्वेश्चंस में पढ़ते हैं, पूछा क्या जाएगा पिता की वर्तमान आयु, यानी कि प्रेजेंट की बात की जा रही है, यहाँ पे प्रेजेंट ये पिता होगा तो पंद्रह में गुना कर देंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस। Right answer will be option C, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए।
ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि पिता एवं पुत्र के वर्तमान आयु का एकत्रित योगफल 60 वर्ष है, यानी कि उन दोनों का अगर जोड़ किया जाए दोनों के आयु का तो वो 60 वर्ष होता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फादर और अगर सन को जोड़े तो वो 60 वर्ष के होते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि 6 वर्ष पहले पिता की आयु अपने पुत्र की आयु की 5 गुनी थी, तो 6 वर्ष पहले, तो 6 वर्ष पहले यानी कि 6 ईयर्स एगो हम बात करें तो क्वेश्चन में क्या रहा है कि फादर और सन, तो फादर और सन का रेशियो जो कि दिया गया था 5 गुनी थी, यानी कि अगर पिता पाँच, पाँच वर्ष का है तो पुत्र 1 वर्ष का है, यही तो कह रहा था। अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो योग लिखा गया वो 60 वर्ष प्रेजेंट का है, लेकिन यहाँ पे जो रेशियो लिखा गया वो क्या है, अभी की है, या सॉरी 6 वर्ष पहले की है, तो हम इसको इक्वल नहीं कर सकते। तो हमें क्या करना होगा, रेशियो हमारे पास 6 वर्ष पहले की है तो हम यहाँ पे 6 वर्ष पहले चलते हैं, यानी कि 6 वर्ष पहले चलेंगे तो पिता में भी 6 वर्ष कम होगा और पुत्र में भी 6 वर्ष कम होगा। तो यानी कहने का मतलब इसमें से अगर हम 12 वर्ष घटा दें तो कितना ज़्यादा है, 48, और 48 आने का मतलब कि अब ये 6 वर्ष के बराबर आ जाता है। तो 5 और 1 छः एक्स की वैल्यू हम 48 लिख सकते हैं। 6 वर्ष पहले अब इनका जो योग होता है वो 48 है और हमारे पास 6 वर्ष पहले के रेशियो भी पता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो x की वैल्यू हम यहाँ पे निकाले तो क्या होगा, आठ छक्के अड़तालीस। अब क्वेश्चंस में बढ़ते हैं। क्वेश्चंस में आपसे पूछा क्या जा रहा है कि 6 वर्ष बाद पुत्र की आयु क्या होगी। तो पुत्र की आयु यानी कि अगर हम यहाँ से गुना करें तो 6 वर्ष पहले का, तो पुत्र अगर 6 वर्ष पहले 8 वर्ष का था, प्रेजेंट में आएंगे तो क्या होगा, प्रेजेंट में आने के लिए सॉरी प्रेजेंट में हमें 6 वर्ष आना होगा, तो प्रेजेंट में आए तो 6 वर्ष बढ़ा, और अगर प्रेजेंट में 6 वर्ष हुआ लेकिन 6 वर्ष बाद पूछा जा रहा है तो 6 वर्ष बाद हम और 6 जोड़ देंगे तो कितना हो गया, 6 6 12 8 20। तो करेक्ट आंसर आया कि नहीं, 20 आया। देखिए एक बार फिर से बताता हूँ, 8 वर्ष जो x बराबर 8 है, यानी कि हम यहाँ पे अगर हम देखें तो ये क्या है, 6 वर्ष पहले के उन दोनों का रेशियो था। तो अगर हम पिता का निकालते तो आठ पच्चीस चालीस हो जाता और पुत्र का निकाले तो 8 वर्ष हो गया, ठीक है, 6 वर्ष पहले। लेकिन हमें क्वेश्चन में पूछा गया 6 वर्ष बाद, तो प्रेजेंट में जाने के लिए पहले 6 वर्ष जोड़ेंगे, तो प्रेजेंट में गए तो 14 वर्ष का हुआ, लेकिन 6 वर्ष बाद जाना है तो 6 वर्ष और जोड़ दिए तो ये टोटल 14 6 20। तो राइट आंसर हमारा जब 20 हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन आपने समझ लिया होगा किस तरह से हम लोगों ने किया। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि एक माता और पुत्री की आयु का योग 50 वर्ष है। देखिए सेम टू सेम जो क्वेश्चन हम लोगों ने अभी जस्ट पीछे देखा उसी तरह से। कहने का तात्पर्य ये हुआ कि एक माता और पुत्री की आयु का योग, यानी कि अगर हम देखें मदर और डॉटर के आयु का योग देखें तो 50 वर्ष है, ठीक है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि 5 वर्ष पूर्व माता की आयु पुत्र की आयु से 7 गुनी है, यानी कि 5 वर्ष एगो, 5 वर्ष पहले की बात की जा रही है। जो माता है यानी कि मदर और डॉटर, लाइट का थोड़ा सा डिस्टर्बिंग हो रहा है तो माफ़ी चाहूँगा। और यहाँ पे देखिए क्या है, 7 गुनी हो रही है, तो 7 गुनी हम ये कह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आगे क्वेश्चन में कह रहा है कि माता की वर्तमान आयु बताइए।
तो देखिए अगर हम यहाँ पे देखें तो ये प्रेजेंट का था तो इक्वल तो हम कर नहीं सकते, तो हमें क्या करना होगा कि पाँच वर्ष जो पहले इनकी हमें योग देखना होगा। तो पाँच वर्ष पहले करेंगे तो पाँच वर्ष माता का भी कम होगा, पाँच वर्ष डॉटर का भी कम होगा, तो कहने का मतलब है इसमें से दस कम हो जाएगा। टोटल कितना हो गया चालीस। अब हम इनका योग कर सकते हैं, तो सात एक आठ यानी कि आठ यूनिट बराबर चालीस है, तो एक यूनिट अगर हम देखें तो कितना होगा, एक यूनिट की वैल्यू पाँच हो जाती है, ठीक है। अब क्वेश्चन में पूछा क्या था कि माता की प्रेजेंट आयु, यानी कि अगर हम पाँच में यहाँ से गुना करेंगे सात से पाँच में, तो सात पचे पैंतीस जो निकलेगा क्या हुआ, सात पचे पैंतीस पाँच वर्ष पहले का हुआ, लेकिन क्वेश्चन में पाँच वर्ष सॉरी वर्तमान की पूछी जा रही है, तो वर्तमान में जाने के लिए हम पाँच वर्ष ऐड कर देंगे, यानी कि टोटल चालीस वर्ष क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जिससे हम ऑप्शन नंबर बी को टिक कर सकते हैं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी अगर थोड़ा सा आप समझ लेते हैं तो। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं कि विवाह के समय एक आदमी एक आदमी पत्नी से छः वर्ष बड़ा है, यानी हम ये कह सकते हैं जैसे हम लोगों ने ऊपर में क्वेश्चन देखा था उसी तरह से, तो हम यहाँ पर ये मानते हैं कि उनकी प्रेजेंट का जो ये देखिए विवाह के समय एक आदमी अपने पत्नी से छः वर्ष का बड़ा था, तो विवाह के समय हम लेके चलते हैं, ठीक है, विवाह के समय, तो विवाह के समय अगर हम देखें तो अगर पत्नी, ठीक है, चलो यहाँ पे हम वाइफ लिख लेते हैं, वाइफ जो एक्स वर्ष की थी तो हस्बैंड जो होगा वो क्या होगा, उस वक्त एक्स प्लस छः था। ये विवाह के समय की बात की जा रही है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, एक्स और ये एक्स प्लस सिक्स, ठीक है। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि विवाह के 12 वर्ष बाद, यानी कि 12 वर्ष बाद का मतलब क्या हुआ, 12 वर्ष दोनों में ऐड हुआ होगा। तो चलो यहाँ पे अगर हम 12 वर्ष बढ़े तो अगर वाइफ को देखें तो 12 वर्ष यहाँ पे एक्स प्लस बारह इसमें, लेकिन हस्बैंड को देखें तो क्या होगा, 12 और इसमें 6 ऐड करेंगे तो आपका 18 हो जाता है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। 12 वर्ष बाद की बात की इसलिए हम दोनों में 12-12 वर्ष बढ़ा दिया है। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि विवाह के 12 वर्ष के बाद उसकी आयु, यानी किसकी आयु, पति की आयु अपने पत्नी से छः बटे पाँच है। तो पति कौन है यहाँ पे, पति की जो आयु है वो पत्नी से छः बटे पाँच है, तो हम गुना कहाँ पे करेंगे, इधर करेंगे, क्योंकि इक्वल करने के लिए, ठीक है, छः बटे पाँच। अब इसको हम क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं, देखिए क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ऊपर में आपका छः एक्स और बारह छक्के बहत्तर हो जाता है, और यहाँ पे क्रॉस में जाएगा तो ये पाँच एक्स प्लस अट्ठारह पच्चीस नब्बे, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं एक्स को इधर लाएंगे तो छः एक्स में से पाँच एक्स गया तो आपका एक्स बचेगा, और नब्बे में से बहत्तर जाएगा तो अट्ठारह। एक्स की वैल्यू हमें निकल गई। एक्स की वैल्यू का मतलब विवाह के समय की आयु जो थी, पत्नी की आयु अट्ठारह वर्ष थी, और जो पति था वो कितना था, अट्ठारह और छः चौबीस वर्ष का था। क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि विवाह के समय दोनों की आयु क्या है, तो बहुत ही सिंपल हम लोगों ने ऑलरेडी क्लियर कर लिया कि पति जो होगा वो चौबीस वर्ष का था और पत्नी जो थी अट्ठारह वर्ष की थी, इसलिए ऑप्शन नंबर हम ए को टिक करेंगे। कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न कह रहा है कि दो साल पहले एक आदमी की आयु अपने पुत्र से छः गुना बड़ा था। दो वर्ष पहले की बात की जा रही है, यहाँ पे एक तो मैन है और एक उसका सन है, ठीक है। क्वेश्चन में कह रहा है कि दो वर्ष पहले यानी कि दो इयर्स एगो की हम बात करते हैं तो छः गुना बड़ा है, यानी कि अगर पुत्र एक साल का है तो वो जो आदमी होगा वो छः साल का है, ठीक है। अठारह वर्षों में वह अपने पुत्र की आयु का दुगना हो जाएगा। अठारह वर्षों में यानी कि अठारह वर्ष बाद की बात करते हैं, अठारह वर्षों में पुत्र जो है, पुत्र से दुगना हो जाएगा, यानी कि ये आपका कुछ इस तरह से हो जाता है, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, सबसे पहले मैं आपको बताया कि पहले हम इनका रेशियो बराबर करते हैं। तो यहाँ पे देखिए रेशियो बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे का डिफरेंसेस कितना एक, यानी कि ऊपर में एक से गुना करने का पड़ेगा, तो ऊपर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऊपर में देखें तो पाँच का डिफरेंस हो, यानी कि हम पाँच से गुना करेंगे। चलिए छः और एक ऊपर में हो जाएगा, नीचे देखें तो पाँच दूनी की दस और ये आपका पाँच हो गया कि नहीं, दोनों इक्वल। अब जब इक्वल हो जाता है तो क्या करते हैं, इनका हम यूनिट देखते हैं। छः से लेकर के दस यानी कि चार यूनिट की वैल्यू हम देखेंगे किसके साथ, इसके साथ। चार यूनिट की वैल्यू दो वर्ष पहले और अठारह वर्ष बाद, दो वर्ष पहले अठारह वर्ष बाद टोटल कितना हो जाता है, दो वर्ष पहले अठारह वर्ष बाद टोटल आपका बीस वर्ष हो जाता है, यानी कि हम बीस ईयर्स लिख सकते हैं। चार यूनिट की वैल्यू बीस वर्ष, एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक यूनिट की वैल्यू पाँच वर्ष के बराबर, ठीक है, एक यूनिट की वैल्यू पाँच, पाँच वर्ष के बराबर। तो क्वेश्चन हम क्या करते हैं, पहले प्रेजेंट की निकाल लेते हैं। देखिए उनकी वर्तमान आयु पूछी भी जा रही है, तो प्रेजेंट निकालने के लिए तो फिर इसमें भी निकाल सकते हैं, इसमें भी निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर इसमें निकालेंगे तो हमें अठारह वर्ष पीछे जाना पड़ेगा और इसमें निकालेंगे तो दो वर्ष जो कि आगे करना पड़ेगा, क्योंकि ये दो वर्ष पीछे था। तो चलिए इसमें करते हैं तो कितना हो जाएगा, ये आपका तीस हो जाता है, ये आपका पाँच होगा, ठीक है, तीस और पाँच। लेकिन ये कब के, दो वर्ष पहले की है, लेकिन हमें तो वर्तमान में जाना है। वर्तमान में जाने के लिए तीस वर्ष पहले था ये, तीस वर्ष सॉरी दो वर्ष पहले था, तो इसमें हम दो अगर ऐड कर दे तो ये प्रेजेंट हो जाता है, इसमें भी दो ऐड कर देंगे तो प्रेजेंट हो जाता है, यानी कि बत्तीस और जो कि सात करेक्ट आंसर हो जाएगा, बत्तीस और सात। बत्तीस वर्ष का अगर पिता है तो सात वर्ष का उसका पुत्र होगा, जो कि हम correct answer option number A को टिक कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के, ठीक है। चलिए देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि तीन वर्ष पहले पति पत्नी और उनके बच्चे की औसत उम्र जो है वो सत्ताईस वर्ष है। ये क्वेश्चन मैंने आपको औसत में भी कराया, एवरेज चैप्टर में भी कराया। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक तो हस्बैंड है और एक वाइफ है और साथ ही साथ उनका एक बच्चा भी है, चलो इसको हम चिल्ड्रन मान लेते हैं सी, ठीक है। जो उनका जो एक चिल्ड्रन है वो टोटल अगर इनकी औसत उम्र देखें तो सत्ताईस वर्ष है, औसत उम्र सत्ताईस यानी कि सत्ताईस गुने तीन करें तो टोटल निकल जाएगा। लेकिन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में कह रहा है कि तीन वर्ष पहले, तो तीन वर्ष पहले यानी कि अगर हम तीनों को ऐड कर रहे हैं और प्रेजेंट की बात करें तो तीनों अगर तीन वर्ष पहले इसमें देखें तो अगर तीनों का हम देखें तो तीन वर्ष पहले, तीन वर्ष पहले, तीन वर्ष पहले, टोटल नौ वर्ष आगे बढ़ेगा, यानी कि हम इसमें नौ आगे जोड़ सकते हैं। प्रेजेंट में आना है तो नौ तो जुड़ना पड़ेगा क्योंकि सभी का आपका तीन वर्ष पहले था, तो तीन वर्ष पहले यानी कि इसमें भी तीन, इसमें भी तीन, इसमें भी तीन, टोटल नौ वर्ष आगे हम लोग आ गए प्रेजेंट में।
तो टोटल कितना हो गया, सत्ताईस तिया इक्यासी और नौ नब्बे हो जाता है इनका प्रेजेंट योग अगर तीनों को ऐड कर दे तो। क्लियर। अब क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, तो पांच वर्ष पहले पत्नी और बच्चे, पांच वर्ष पहले पत्नी और बच्चे का जो औसत लिखा गया वो बीस वर्ष है, औसत बीस वर्ष है। तो ध्यान दीजिएगा बीस वर्ष यानी कि दो लोग हैं और इनका टोटल निकालेंगे तो बीस दूनी की चालीस, लेकिन पांच वर्ष पहले तो हमें क्या करना है, वर्तमान में जाना है, तो हम यहाँ पे पांच और पांच दोनों का दस बढ़ेगा। तो देखिए बीस दूनी की चालीस और दस पचास हो जाता है। अब यहाँ पे ये बताइए कि तीनों लोगों का मिलाकर के नब्बे था और दो लोगों का मिलाकर के पचास है, तो अगर हमें हस्बैंड का निकालना होगा तो क्या करेंगे, तीनों में से आप नब्बे में से पचास को घटा दीजिए चालीस, और चालीस ये क्या प्रेजेंट है क्योंकि हम लोग यहाँ पे जो ऑलरेडी फाइंड आउट किए थे वो प्रेजेंट का ही एज था। तो क्वेश्चन में पूछा है कि पति का वर्तमान आयु कितनी है, तो चालीस वर्ष है। Correct answer option number B को टिक करेंगे। ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। और आज के इस वीडियो में हम लोगों ने इतने सारे लिए क्वेश्चन लिए, तो मुझे नहीं लगता कि अब आपको एज वाले प्रश्न से इससे ज़्यादा क्वेश्चंस आपको सीखने की जरूरत पड़ेगी। अगर आपने इन सभी सभी क्वेश्चंस को अच्छे से देख लिया होगा तो डेफिनेटली आप सारे क्वेश्चंस को क्लियर कर लिए होंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और इस तरह की और वीडियो के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं और कमेंट्स करके बताइए कि नेक्स्ट जो टॉपिक होगा उस पर हम किस टॉपिक पे किस चैप्टर से वीडियो बनाएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.